हैं आफ ऐलो फ्रेंड्स में आपको स्वागत है आज हम इस तरह का थाल पोश बनाएंगे सेंटर में इसके मैंने फ्लार बनाया है यह देखी और बीच में यलू पाट बनाया है और इसकी यह कलीं बनती हैं बारा मैंने इसकी करिया रखी हैं, और यह जो करिया है, यह ऊपर देखेगी चेंश स्टीच से चोटी की तरह हमने यह बनाई है, यहाँ से total हम किनेंगे yellow तक तोँगे 19 रो Android है 19, दो फिलिस्ट रो भी किनेंगे, तो यह 21 रो हो जाएंगे यह मैं आपको इसलिए बता देती हूं अगर आपने छोटा बनाना है तो आप उसका आइडिया लगा ले कि 21 रोग बनने से हमारा 19 इसका डायमेटर आया है अगर बड़ा बनाना है तो आप उसके खौर्डिंग बना सकते हैं और इसके लिए मैंने यह 11 नंबर का क्रोशिय दुमाएंगे और यहां पर क्रोश्य हुक डाल कर इस तरह से तो यह सरकल बन गया हमारे पास पिर एक चेन दो और तीन तीन चेन लीड धागा लेकर हम डबल क्रोश्य बनाएंगे इस सरकल में हम अपना क्रोश्य वक करेंगे अब यह डबल क्रोश्य बनाया मैंने यह धागा लिया है यहां से क्रोश्य हुक डाला सरकल में इस तरह से यह 3 हो गए 3 से हमने 2 बना दिये 2 से हमने 1 बना दिये फिर से देखिए यह धागा लिया है तीन हो गए फर्स्ट टू निकाल लेंगे धागा लेकर फर्स्ट टू निकाल दिये अब यह दो रहागे अब यह दो के दो निकाल देंगे इस तरह से हम यहाँ पर 11 ग्यारा बार हम यहाँ पर डबल क्रोशिया बनाएंगे और एक हमारी साइड वाली चेन, जो हमने शुरू में तीन की चेन ली है, इसको हम एक डबल क्रोशिया मनेंगे, तो ये इसके साथ मिलाकर ये बारा हो जाएंगे, ट्वैलो, ये चेन को हम साथ में गिनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, व्यारा, बारा, इसको हम खीच देंगे, ये धाके को यहां से खीच देंगे, ये एक, दो, तीन, थर्ड चेन में हमने राउंड को स्लिप स्टिच से जोईन करना है, इस तरह से, फिर तीन चेन लेंगे, तीन चेन ली हमने, जहां पर हमने जोईन किया, सीम प्लेस वर हमने डबल क्रोशिया बनाना है, तो इस से ये एक ही जगा, ये दो बार हो गया, इसको हमने एक डबल क्रोशिया मानना है चेन को, और एक डबल क्रोशिया बनाया, तो एक ही चेन में ये दो बार हो गया, हर चेन में हमने दो बार बनाना है, अब हम नेक्स चेन को उठाकर बनाएंगे दो बार नेक्स चेन में फिर दो बार इस तरह से ये दो, दो और दो हर चेन में हमने दो बार बनाया डबल क्रुशे यहां फर फर्स्ट राउंड में मेरे पास ये टोटल ट्वालव थे साइड वाली चेन को मिलाकर अब ये साइड वाली चेन को मिलाकर 24 हो गए 24 डबल हो गए ये एक, दो, तीन, थर्ड में हमने राउंड को स्लिप स्टिच से राउंड को जोईन किया अब हम दूसरा कलर लगाएंगे इस चेन में से हमने एक बार ग्रीन कलर को निकाल दिया अब नेक्स चेन में एक बार बनाएंगे तो ये इस तरह से हमारा धगा स्टार्ट हो गए एक, दो, तीन, चेन, लेंगे तीन, लेकर हमने यहीं पर सेम प्लेस पर एक बार डबल कुरुश्य या बनाएंगे तो ये दो होगे एक ही चेन में ये दो होगे next में हम एक बार बनाएंगे देखिए यहां पर दो बार हो गया फिर एक बार बनाया इसके बार हमने एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ चेन ली हमने और यहां पर उपर यहां से यह दो धाके उठाकर हमने slip stitch बनाना है इस तरह से फिर हम next में दो बार बनाएंगे दो बार बनाया फिर next में एक बार बनाएंगे एक chain में हमने दो बार बनाना है एक chain में हमने एक बार बनाना है जिस तरह से हम circle बनाते हैं उसी तरह से हमने increase करना है और उसके साथ हमने यह chain लेनी है एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, हाथ चेन लेकर हमने यहाँ से चेह दो धागे उठा लेंगे, यहाँ पर हमने यह ढ़िए, यह दो धागे उठाएंगे, इसको ऐसे पीछे करेंगे चेन को यहाँ स्लिप स्टिच बनाएंगे, फिर हम दो बार बनाएंगे फिर इसी में यह दो बार हो गया फिर एक बार बनाएंगे फिर आठ चेन लेंगे चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ चेन लेकर यहां से दो धागे उठाएंगे इसको हम यहां से पीछे पकड़ लेंगे यह जो हमने chain ली है और यहाँ पर slip stitch इस तरह से बनाएंगे फिर हम यहाँ पर आके दो बार बनाएंगे एक, same place पर यह दो, फिर next में एक बार तो इस तरह से यह हमारे पास आते जाएंगे loops यह देखें, यह दो बार, फिर एक बार, दो, एक, दो, एक increase हमने इस तरह से करना है, 7 में हमने 8 की chain लेकर slip stitch बनाना है last में आकर 8 की हमने chain ले और यहाँ पर round को join करेंगे, एक, दो, तीन slip stitch से हमने round को join करना है, यह इस तरह से हमारे पास round आया, यहाँ से count करेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, चोबीस ते हमारे पास, तो बारा कली आई हमारे पास दूसरा धागा हम इस तरह से start करेंगे, यह देखें, यह हमारे crochet hook के उपर green color है, इसी से हमने ऐसे start कर लिए, जहाँ पर हमने slip stitch बनाया है, same place पर, फिर से हम yellow से slip stitch बनाएंगे, तो इस तरह से धागा start हो गया, एक, दो, तीन, तीन chain लेंगे, तीन chain लेकर next chain में हमने, एक बार बनाना है, double crochet, फिर हम next में, दो बार बनाएंगे, यह देखें, हर दो लूप के बीच में हमारे पास तीन chain है, यह एक, दो, तीन, हर बार हमने इस तरह से बनाना है, first chain में एक बार, second में एक बार, और third में हम दो बार बनाएंगे, जो यह last chain है, तीन में से यह last chain है, हर round में हमने last chain के उपर दो बार बनाना है, तो यहाँ पर भी हमने इस तरह से बनाएंगे, यह एक बार, तीन के chain हमारी, इसके उपर आगी, फिर एक बार, फिर last वाली में दो बार बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, फिर फिर first chain है, यहाँ पर एक बार बनाएंगे, next chain में भी एक बार बनाएंगे, फिर next chain में दो बार बनाएंगे, same place पर, फिर से, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, slip stitch बनाएंगे, हर round में हमने इसी तरह से बनाना है, हर chain में हमने एक बार बनाना है, और जो last chain होगी वहाँ पर दो बार बनाएंगे, तो यह एक, एक, यह last chain है, इसमें हमने दो बार बनाना है, राउंड को जोइन करेंगे, एक, दो, तीन, थर्ड चेन में, slip stitch से हमने राउंड को जोइन किया, अब दूसरा color लगाएंगे, सेम प्लेस पर जहां पर हमने slip stitch बनाया है, सेम प्लेस पर हमने पहले green से slip stitch बनाना है, इस तरह से, तो यह हमारा धागा स्टार्ट हो गए, अब हम एक, दो, तीन चेन देंगे, नेक्स चेन में हम एक बार बनाएंगे, फिर next में एक बार बनाएंगे, और यह last है, last में दो बार बनाएंगे, हर round में हमने इसी तरह से increase करना है, बाकी pattern वही रहेगा, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ चेन लेकर उसी तरह से हमने बनाया हमने, फिर उसी तरह से एक, next में एक, next में एक, फिर next में, यह last है, लूप के साथ इस तरफ हमने दो बार बनाना है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, लूप के इस तरफ हर बार दो बार बनेगा, यह देखे, एक, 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 दो, पांच हो गए, यहाँ पर यह तीन थे, यह देखे, एक, दो, तीन, चार हो गए, पांच हो गए, सब जगह इसी तरह से हैं, यह तीन है, चार, पांच, फिर छे, फिर साथ, फिर आठ, लास्ट में आकर राउंड को जोइन करेंगे, एक, दो, तीन, थर्ड चेन में हमने, स्लिप स्टिच से राउंड को जोइन किया, फिर हमने यलो कलर स्टार्ट कर लेना है, इस तरह से, जहां पर हमने स्लिप स्टिच बनाया, आकर थर्ड चेन में, वही पर हमने यलो से एक बाज स्लिप स्टिच बनाना है, इस तरह से, तो जो धागा स्टार्ट हो गया, एक, तो, तीन, अब नेक्स चेन में, डपल क्रोश्य बनाया, फिर नेक्स्ट में बनाया, फिर नेक्स्ट में बनाया, फिर ये लास्ट चेन है, लास्ट चेन में दो बर बनाएंगे, फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ चेन लेकर यहां पर स्लिप स्टिच चुनाएंगे फिर आगे इसी तरह से स्टार्ट हो जाएगा यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांच है इस राउंड में यल्लो राउंड में यह छे हो जाएंगे यह देखे एक, दो, तीन, चार, पांच है और यह जो हमारे पास लूप सा गए हैं इनको हम इस तरह से साथ-साथ एक दूसरे में पिरो देंगे इनको आप साथ-साथ पिरोते जरूर जाएं कही बार होता है हम बीच में लूप बनाना भूल जाते हैं, मिस हो जाता है हमसे तो अगर आप साथ-साथ ऐसे इसे पिरो देंगे तो आपको पता चल जाएगा पि कहीं पर आपने नहीं बनाया तो आप उसे उस राउंड को निकाल कर फिर से बना लेंगे लेकिन अगर आप सारा बनाकर फिर आप इसे इस तरह से पिरोईगे तो बीच में अगर कहीं पर आपका लूप मिस हो गया तो सारा आपका फिर पैटरन कराब हो जाएगा इस तरह से चोटी बनती जाएगी सभी को मैंने एक तुसरे में पिरो दिया है यह देखिए लास में आकर राउंड को जोइन करना है हमने यह आठ की चेंटी यहीं पर हमने स्लिप स्टिच बनाया फिर एक दो तीन थरड चेंवे राउंड को स्लिप स्टिच से जोइन किया दूसरा कलर लगाएंगे एक बर इस चेंवे से निकाल देंगे जहां पर हमने यलो से slip stitch बनाया है वहीं पर हम green से बनाएंगे फिर एक, दो, तीन chain लेंगे next chain में हम double crochet बनाएंगे फिर हम next में बनाएंगे next में बनाएंगे फिर next में और last वाली में दो बार बनाएंगे दो फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ आठ बार chain लेंगे यहां पर slip stitch बनाएंगे फिर हम next में यह first है यहां पर हम double crochet बनाएंगे तो यहां पर यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ साथ बार आया last में हमने दो बार बनाया और इन लूप्स को हम आपस में पिरो देंगे हर बार हम साथ साथ पिरो दे जाएंगे ताकि अगर कहीं पर छूट जाए तो आप एक round ही आपको निकालना पड़े यह नहीं है कि आप तीन, चार जा पांच round निकाले इस तरह से साथ साथ हम पिरो दे जाएंगे पैक्टर्न सेम रहेगा यहां तक मैंने आपको इसलिए बना के बताया यहीं से, स्टार्ट से ही पैक्टर्न सेम है लेकिन मैंने आपको चार round इसलिए बना के दिखाए यह देखे, चार round बनाने से आपना लू के इस तरहBir न्यूसना पर चाहिए अब इतना फिलाथ French बना लिया मैं इस हेंकि यो से काउंट करें ये एक, दो, तीन, चार, पान, चेर, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा और अठारा, 18 राउंड टोटल मैंने बनाए हैं इसकी, और 18 राउंड बनाने के बाद हमने अब 90 राउंड शुरू करना है, लास्ट मैंने 18 और 90 जो राउंड है म और 18 जब हमने यहां से राउंड बनाई है तो इसमें 18 ही यह आ है हमारे डबल कुरूशी, यहां से हम किने के एक, दो, तीन, चार, पान, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोदा, पंदरा, सोला, सतरा और 18 हमारे डबल कुरूशी है, 90 राउंड यहां तक तो हम इसी तरह से जाएंगे, तो यह 18 थे हमारे पास 18, 18 के उपर मैंने 19 डबल कुरूशी बना लिए, अब हमने यह वला रूप है, अब यहां पर हमने लूप नहीं बनाना, यह वले लूप को इस तरह से साथ में लेंगे और यहां पर हम स्लिप स्टिच बना दे फिर आएंगे, बस यही इसमें हमने चेंज करना है यह वैले लूप को लेकर रमने स्लिप स्टिच बनाना है, पिर हमो एखिर अपम के पास आगे, यह देखिए, यहां से हमने इस डिया, यह दोन रूप को हमने लूप को और अपने यह स्टीच है हमाने पास, इन तो इसी तरह से राउंड हमने कंप्लीट करना है और यहां पर जो हमने इंक्रीज की है वो इसी तरह से करनी है यह लास्ट में दो तो और यहां पर भी हमने दो बार बनाया है डबल क्रूशिया लास्ट में आकर भी स्लिप स्टिच बनाया हमने स्लिप स्टिच बनाने के बाद राउंड को जॉइन करेंगे सेम प्लेस पर जहां पर हमने जॉइन किया वहीं पर हम एक बार ग्रीन से भी पहले हम इस तरह से चेन लेंगे फिर हम जॉइन करेंगे सेम प्लेस पर तो यह धागा स्टार्ट हो गया हमारा अब हमने लास्ट राउंड किनारी का बनाना है मैंने लास्ट राउंड दो बनाई है यह लोके अगर आपको एक बनाने चाहते हैं तो एक बना सकते हैं बस जो आपका last round है उसमें आपने slip stitch ये बना के इसको pack कर देना है, इसके साथ जोड़ देना है. किनारी बनाने के लिए पहले हम 3 chain लेंगे, फिर next chain में हम double crochet बनाएंगे. फिर next में बनाएंगे, फिर next में बनाएंगे. चार बार हमने double crochet बनाया और एक हमारी side वाली chain तो ये total 5 बार हो गया. दो chain लेंगे, एक और दो, एक chain skip करेंगे, next में फिर से 5 बार बनाएंगे double crochet. दो chain लेंगे, एक chain skip करेंगे और next में हम फिर से 5 बार बनाएंगे. तो यह इस तरह से बनता जाएगा, पांच हमारी double crochet आएंगे, दो chain, एक skip करेंगे, फिर पांच आएंगे, दो chain उपर लेंगे और एक skip करेंगे, तो यह round हमारा complete हो गया, यह देखिए, यहां पर आकर हमने slip stitch से join कर दिये, अब हम next chain में, फिर से slip stitch बनाएंगे, फिर हम, यह हमा वाले में सिंगल क्रोशिया बनाना है इस तरह से और इसके बाद हम होल में बनाएंगे डबल क्रोशिया यहां पर हम आठ बार डबल क्रोशिया बनाएंगे तीन चार, पांच, छे, साथ, आठ बार हमने डबल क्रोशिया बनाया और यह एक स्किप करेंगे, दो स्किप करेंगे, थार्ड में हम सिंगल क्रोशिया से जॉइन करेंगे फिर से हम यहां पर आठ बार बनाएंगे आठ, नो एक, दो, पर यहां थार्ड में हम सिंगल क्रोशिया से जॉइन करेंगे इस तरह से हमारी किनारी बनती जाएगी आप यहां पर आठ पर भी बना सकते हैं या नो बार भी बना सकते हैं इसी तरह से हम राउंड को कम्प्लीट करेंगे लास्ट में आकर राउंड को जॉइन करेंगे जहां पर हमने शुरू में सिंगल क्रोशिया बनाया है वहां पर आकर हम स्लिप स्टिच बनाएंगे एक चेन लिएंगे और यहां पर धागे को कार देंगे तो इस तरह से यह जॉइन हुआ तो हमारा थाल पोश बनकर त्यार है आशा करती हूँ यह थाल पोश आपको पसंद आएगा अगर यह आपको अच्छा लगे तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए और मेरे चैनल को सुब्सक्राइब कीजिए तेंक यू